रम तब विज्ञान रूपनी बुद्धि विशद घृत पाय, चित्त दिया भरि धरे दृढ़ समता दियट बनाए। तब विज्ञान रूपिणी बुद्धि उस ज्ञान रूपी निर्मल घी को पाकर उससे चित्त रूपी दिए को भर करके समता की दीवट बनाकर उस पर उसे दृढ़ता पूर्वक जमा कर रखे। तीन अवस्था तीन गुण तही कपास ते काढ़ी तूल तुरी सवारी पुनि बाती करे सुगाढ़ी। लखन श्री रामचंद्र की जय। जागृत स्वप्न और सुसुप्त तीनों अवस्थाएँ और सत्व रज और तम तीनों गुणों रूपी कपास से तुरी अवस्था रूपी रुई को निकाल कर और फिर उसे संवार कर उसी उसकी सुंदर कड़ी बत्ती बनावे। यही विधि ले से दीप तय, यही विधि ले से दीप तेज राशि विज्ञानमय, जातहि जासु समीप जरहि मंदाद के सलब सब। इस प्रकार इस प्रकार तेज की राशि विज्ञानमय दीपक को जलावे, जिसके समीप जाते ही मद आदि सब पतंगे जल जाएँ। सोहमस्मयति प्रत्यय खंडा दीप शिखा सोई परम प्रचंडाया तम अनुभव सुख सुप्रकाशा तब भव मूल भेद भ्रम नासा। सो अहस्मि वह ब्रह्म मैं हूँ। यह जो अखंड तेल धारावत कभी ना टूटने वाली वृत्ति है, वही उस ज्ञान दीपक की परम प्रचंड दीप शिखा लव है। इस प्रकार जब आत्मा अनुभव के सुख का सुंदर प्रकाश फैलता है, तब संसार के मूल भेद रूपी भ्रम का नाश हो जाता है। प्रबल अविद्या कर परिवारा, मोह आदि तम मिटय अपारा, तब सोई बोध पाए उजियारा, और ग्रह बैठ ग्रंथ निरुवारा। और महान बलवती विद्या के परिवार मोह आदि का अपार अंधकार मिट जाता है, तब वही विज्ञान रूपिणी बुद्धि आत्मा नव अनुभव रूप प्रकाश को पाकर हृदय रूप घर में बैठकर उस जड़ चेतन की गांठ को खोलती है। छोरन ग्रंथि पाव जो सोई, तब यह जीव कृतारथ होई। छोरत ग्रंथ जान खगराया, विघ्न अनेक करे तब माया। यदि वह विज्ञान रूपिणी बुद्धि उस गांठ को खोल पावे, तब यह जीव कृतार्थ हो। परंतु हे पक्षी राज गरुड़ जी, गांठ खोलते हुए जानकर माया फिर अनेकों विघ्न करती है।
रिद्धि सिद्धि प्रेरै बहु भांति बुद्धहि लोभ दिखावहि आई। वृद्धि सिद्धि प्रेरै बहु भाई बुद्धहि लोभ दिखावहि आई। और कल बल छल कर जाहि समीपा अंचल बात बुझावहि दीपा। हे भाई, वह बहुत सी रिद्धि सिद्धियों को भेजती है जो आकर बुद्धि को लोभ दिखाती हैं और वे रिद्धि सिद्धियाँ कल कला बल और छल करके समीप जाती हैं और आंचल की वायु से उस ज्ञान रूपी दीपक को बुझा देती हैं। होई बुद्धि जो परम सयानी, तिन तन चितव न हित जानी। जो हित जो तहि विघ्न बुद्धि नहीं बाधी, तो बहुरी सुर करहि उपाधि। यदि बुद्धि बहुत ही सयानी हुई तो वह उन रिद्धियों सिद्धियों को अहित कर हानि कर समझ कर उनकी ओर ताकती नहीं। इस प्रकार यदि माया के विघ्नों से बुद्धि को बाधा ना हुई तो फिर देवता उपाधि विघ्न करते हैं। इंद्री द्वार झरोखा नाना तह तह सुर बैठे करि थाना। आवत देखहि विषय बयारी, ते हट देहि कपाट उघारी। इंद्रियों के द्वार हृदय रूपी घर के अनेकों झरोखों हैं। वहाँ वहाँ प्रत्येक झरोखे पर देवता थाना किए अड्डा जमा कर बैठे हैं। ज्यों ही वे विषय रूपी हवा को आते देखते हैं, त्यों ही हठपूर्वक किवाड़ खोल देते हैं। श्री राम। जब सो प्रभंजन और ग्रह जाई, तब ही दीप विज्ञान बुझाई। ग्रंथि न छूट मिटा सुप्रकाशा, बुद्धि विकल भई विषय बतासा। ज्यों ही वह तेज हवा हृदय रूपी घर में जाती है, त्यों ही वह विज्ञान रूपी दीपक बुझ जाता है। गांठ भी नहीं छूटी और वह आत्मा अनुभव रूप प्रकाश भी मिट गया। विषय रूपी हवा से बुद्धि व्याकुल हो गई, सारा किया कराया चौपट हो गया। इंद्र ही सुरहि न ज्ञान सुहाई, विषय भोग पर प्रीत सदाई। विषय समीर बौद्धिकृत भूरी, तहि विध दीप कुबार बहोरी। इंद्रियों और उनके देवताओं को ज्ञान स्वाभाविक ही नहीं सुहाता, क्योंकि उनकी विषय भोगों में सदा ही प्रीति रहती है और बुद्धि को भी विषय रूपी हवा ने बावली बना दिया। तब फिर दोबारा उस ज्ञान दीपक को उसी प्रकार से कौन जलावे।
तब फिर जीव विविध विधि पावै संसृत क्लेश। हरि माया अति दुस्तर तरि न जाय बिहगीस। इस प्रकार ज्ञान दीपक के बुझ जाने पर तब फिर जीव अनेकों प्रकार से संसृति जन्म मरण आदि के क्लेश पाता है। हे पक्षी राज, हरि की माया अत्यंत दुस्तर है, वह सहज ही में नहीं तरी नहीं जा सकती। कहत कठिन समुझत कठिन साधत कठिन विवेक। हुई गुणाक्षर न्याय जो पुनि प्रत्यूह अनेक। लखन श्री रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय, गोसाई तुलसीदास की जय, बोल वैष्णव संतन की जय।